आइए निरपेक्ष मान यानी absolute values के कुछ उदाहरण को हल करते हैं। यहाँ हमें ऋणात्मक नौ के निरपेक्ष मान की तुलना ऋणात्मक सात के निरपेक्ष मान से करनी है। आइए इसके बारे में थोड़ा सोचते हैं। देखते हैं कि ऋणात्मक नौ का मतलब क्या है, या इसे ऐसे भी कह सकते हैं कि ऋणात्मक नौ संख्या रेखा पर कहाँ आती है। इसी तरह देखते हैं कि ऋणात्मक सात संख्या रेखा पर कहाँ आती है। तो सबसे पहले देखते हैं कि निरपेक्ष मान क्या होता है और तब हम इन दोनों के बीच आसानी से तुलना कर सकते हैं। हम इसकी तुलना बहुत सारे तरीकों से कर सकते हैं। आइए पहले इसकी तुलना संख्या रेखा बनाकर करते हैं। यहाँ संख्या रेखा पर ये शून्य है, ये ऋणात्मक सात है और ये ऋणात्मक नौ है। जब हम किसी संख्या के निरपेक्ष मान की बात करते हैं तो इसका मतलब है कि वो संख्या शून्य से बाईं या दाईं तरफ़ कितने स्थान दूर है। उदाहरण के लिए ऋणात्मक नौ शून्य से नौ स्थान बाईं तरफ़ है तो ऋणात्मक नौ का निरपेक्ष मान नौ होगा। इसी तरह ऋणात्मक सात शून्य से सात स्थान बाईं तरफ़ है तो ऋणात्मक सात का निरपेक्ष मान धनात्मक सात होगा। अब अगर संख्या नौ और सात के बीच तुलना करनी हो तो हम आसानी से कर सकते हैं। हम देख सकते हैं कि संख्या नौ संख्या सात से बड़ा यानी ग्रेटर देन है। अगर कभी आप से बड़ा का चिन्ह और से छोटा का चिन्ह के बीच उलझन में पड़ जाते हैं तो याद रखें कि से बड़ा का चिन्ह बाईं तरफ़ खुला हुआ होता है, इसलिए बड़ी संख्या बाईं तरफ़ होगी। अगर हम इनको निरपेक्ष मान के बिना लिखते हैं, तब भी यह सत्य है कि ऋणात्मक नौ ऋणात्मक सात से छोटी है। ध्यान दीजिए, यहाँ से छोटा का चिन्ह छोटी संख्या की तरफ़ खुला हुआ है, इसलिए यहाँ ऋणात्मक नौ ऋणात्मक सात से छोटा है, लेकिन ऋणात्मक नौ शून्य से बाईं तरफ़ है और इसका निरपेक्ष मान नौ है, तो ये ऋणात्मक सात के निरपेक्ष मान से बड़ा है। आइए अब इसे दूसरे तरीके से सोचते हैं। अगर हम किसी संख्या का निरपेक्ष मान लेते हैं तो हमें उस संख्या का धनात्मक मान यानी पॉजिटिव वैल्यू मिलता है। इसलिए अगर हम 9 का निरपेक्ष मान लेते हैं तो हमें 9 मिलता है, और अगर ऋणात्मक 9 का निरपेक्ष मान लेते हैं तो हमें 9 ही मिलता है। यह इसलिए होता है क्योंकि ये दोनों संख्या शून्य से 9 स्थान दूर हैं, यानी कि ये 9 शून्य के दाईं तरफ़ है और ये 9 शून्य के बाईं तरफ़ है। चलिए कुछ और उदाहरण लेते हैं। मान लेते हैं कि हमें दो के निरपेक्ष मान की तुलना तीन के निरपेक्ष मान से करनी है। हम जानते हैं कि धनात्मक का निरपेक्ष मान धनात्मक ही होता है। यहाँ दो शून्य से दो स्थान दाईं तरफ़ है, तो इसका मान दो ही होगा और तीन का निरपेक्ष मान यहाँ तीन ही होगा। यह बहुत ही आसान है। यहाँ दो छोटी संख्या है तो हम कह सकते हैं कि दो तीन से छोटा है।
या इसे ऐसे भी कह सकते हैं कि दो का निरपेक्ष मान तीन से छोटा है, इसलिए यह छोटी संख्या है। मैं इसको दूसरे रंग में लिखता हूँ। अब मान लेते हैं कि हमें ऋणात्मक आठ के निरपेक्ष मान की तुलना आठ के निरपेक्ष मान से करनी है। यहाँ ये दोनों शून्य से आठ स्थान दूर हैं। ये आठ शून्य के बाईं तरफ़ आठवां है और ये आठ शून्य के दाईं तरफ़ आठवां है। इसलिए इन दोनों का मान आठ होगा, यानी कि ऋणात्मक आठ का निरपेक्ष मान आठ है और आठ का निरपेक्ष मान भी आठ है, इसलिए ये आठ आठ के बराबर है। आइए कुछ और उदाहरण लेते हैं। मान लेते हैं कि हमें यहाँ ऋणात्मक एक के निरपेक्ष मान की तुलना धनात्मक दो के निरपेक्ष मान से करनी है। यहाँ ऋणात्मक एक का निरपेक्ष मान इसका धनात्मक मान यानी कि एक होगा। तो हम देख सकते हैं कि ये एक दो से छोटा है, या इसे ऐसे भी कह सकते हैं कि ऋणात्मक एक का निरपेक्ष मान दो से छोटा है।